क्योंकि जेपेग में अगर आप कलर करेक्शन करने के लिए जाओगे तो आपकी इमेज, अगर आप किसी फोटोग्राफर के पास जाएंगे, कहेंगे कि मैं आपको असिस्ट करना चाहता हूं, तो वो आपसे पूछेगा तो कोई भी आप लाइट यूज कर रहे हैं वो आपकी वन बाय, आपको लेंस तब तक बदलने की जरूरत नहीं है, और सिर्फ लेंस ही नहीं, आपको कैमरा भी तब तक बदलने की जरूरत नहीं है जब तक कि आपको आपके कैमरा और लेंस में कोई। हेलो, एक बार फिर से स्वागत है आपका मेरे प्रोग्राम आपके सवाल मेरे जवाब। और जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि इस प्रोग्राम के अंदर मैं फोटोग्राफी से रिलेटेड उन सवालों के जवाब देता हूं जो आप मुझसे पूछते हैं मेरे इंस्टाग्राम पेज के ऊपर और मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर। तो आप अगर सवाल पूछते रहेंगे मैं जवाब देता रहूंगा। आपने सवाल पूछने बंद किए और मैंने इस प्रोग्राम को बंद किया, पर अभी तो ये प्रोग्राम चल रहा है। अच्छा, कुछ सवाल ऐसे भी होते हैं जिन सवालों के जवाब यहाँ पे नहीं दिए जा सकते, और मेरे पास बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो मेरे से वन ऑन वन कनेक्ट करते हैं, तो मुझे लगा कि मैंने अभी तक इस बारे में आप लोगों को नहीं बताया है। सो मेरा एक सेशन होता है वन ऑन वन, जिसमें कि आप मेरे साथ एक घंटा फेस टू फेस बैठ सकते हो जूम के थ्रू, और वहां पर आप अपने डाउट्स क्लियर कर सकते हो। आपके पास कोई भी सवाल हो, कोई भी जवाब हो, आपको सीखना चाह रहे हो, कहीं आप फंस गए हो, आपको कंसल्टेशन चाहिए, तो आप वो मुझसे ले सकते हो। और इस सेशन को बुक करने के लिए आपको मेरी वेबसाइट पर जाना पड़ेगा, और वेबसाइट का नाम क्या है? Vipin Gaur photography dot com. उसके ऊपर जाओ, वहाँ कोर्सेज का सेक्शन है, उसके अंदर आपको वन ऑन वन सेशन मिल जाएगा, उसको आप बुक कर लो और एक घंटा मेरे साथ बैठ जाओ और मैं आपके सारे डाउट्स क्लियर कर दूंगा। ठीक है, तो इन्फॉर्मेशन दे दी। अब लेते हैं पहला सवाल, और पहला सवाल हमारे से पूछा है आर्यन जैन ने, और ये कहते हैं how to correct skin tones when shooting under colour tents. यार ये सवाल बहुत ही इंटरेस्टिंग है, क्योंकि मेरे पास बहुत सारे लोगों ने ये सवाल किया है। जब भी मैं लाइव वर्कशॉप्स लेता हूँ तो वहाँ पर मेरे पास ये सवाल पूछा जाता है कि सर अगर टेंट लगा हुआ हो, नीले रंग का टेंट हो, तो उसके अंदर नीले रंग की कास्टिंग आ जाती है, उसको कैसे संभाला जाए, कैसे करेक्ट करें। सो यार एक्चुअली में अगर आप जेपेग में शूट करते हो तो आपके पास मेरे भाई कोई रास्ता नहीं है उसको करेक्ट करने का, क्योंकि जेपेग में अगर आप कलर करेक्शन करने के लिए जाओगे तो आपकी इमेज खराब हो जाएगी। हो सकता है कि आप कहो कि नहीं सर मेरी इमेज खराब नहीं हो रही, पर मेरे को पता है इमेज खराब हो रही है, पर विजुअली आपको वहां पे दिखाई नहीं दे रही है। सो, आपको पहली चीज तो रॉ में शूट करना चाहिए। जब भी ऐसे सिचुएशन में फंसो जहां पर कि पिंक कलर का वहां पर कोई ऐसा ऊपर से त्रिपाल लगी हुई है या टेंट लगा हुआ है या नीले रंग का लगा हुआ है, सो वहां पर आपको जो लाइट मिलेगी वो सन की लाइट उसके थ्रू आएगी, तो एक कलर कास्ट तो वो डेफिनेटली करेगी करेगी। अगर पिंक कलर का वहां पे टेंट लगा हुआ है तब तो आप बच गए, क्योंकि स्किन के ऊपर अगर पिंक टोन आती है तो इट्स फाइन, उसको आपको ज्यादा करेक्ट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, वो बिल्कुल फर्स्ट क्लास चलेगा। लेकिन अगर आपको वहां पे नीला टेंट मिलता है तो जो ब्लू कलर है वो फेस पर आएगा और स्किन टोन खराब हो जाएगी। तो बेस्ट तरीका यह है कि आप रॉ में शूट करो, और सेकंड चीज, आपको White Balance एक्यूरेटली सेट करना चाहिए। White Balance अगर आप कस्टम सेट करोगे तो जो भी कलर कास्ट वहां पर पड़ रही होगी वो बहुत हद तक हट जाएगी, आपका कैमरा कंट्रोल कर लेगा। अब अगर आप White Balance को सही तरीके से समझना चाहते हो तो मैंने उसके ऊपर वीडियो किया हुआ है, तीन वीडियो की सीरीज है, उसको आप बैक टू बैक देख सकते हो। उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूं, उसको आप जाके चेक कर सकते हो। और यहाँ पर भी मैंने लिंक ऐड कर दिया है तो उस पर भी क्लिक करके आप जा सकते हो। पर उस पर क्लिक करके अभी वीडियो छोड़ के मत चले जाना, पहले वीडियो पूरा देख लो, नीचे डिस्क्रिप्शन में जो पड़ा हुआ ना उस लिंक पर क्लिक करना। और अगला सवाल हमारे से पूछा है आदित्य एडिट्स ने, सर मैं photography की क्लासेस करूं या किसी फोटोग्राफर को असिस्ट करूं, प्लीज बताइए। सो, आदित्य, ये दो अलग-अलग चीजें हैं। photography की क्लास करना और किसी को असिस्ट करना, ये दोनों बातें एक नहीं है। अगर आपको photography सही तरीके से सीखनी है तो आपको photography की क्लासेस लेनी चाहिए या photography का कोर्स करना चाहिए। आपको photography एटलीस्ट जो बेसिक्स होते हैं, जो फाउंडेशन होता है, उसको आपको करना चाहिए। और वो बेस, वो फाउंडेशन यूट्यूब के वीडियोस देख करके आप नहीं कर सकते, क्योंकि यूट्यूब के ऊपर कंटेंट इधर उधर फैला हुआ होता है, आपको एक सही जो गाइडेंस है वो यहाँ पे नहीं मिलती है। सो आपको photography सही तरीके से पहले तो सीखनी चाहिए। जब आप photography सीख जाए तब उसके बाद एडवांस नॉलेज लेने के लिए या प्रैक्टिकल नॉलेज लेने के लिए आपको किसी फोटोग्राफर को असिस्ट करना चाहिए। अगर आप किसी फोटोग्राफर के पास जाएंगे, कहेंगे कि मैं आपको असिस्ट करना चाहता हूं, तो वो आपसे पूछेगा कि भाई साहब आपके पास कौन सा कैमरा है, आपने कहां से सीखा है, कितना आपको आता है। आप कहेंगे मैं तो सीखने के लिए आया हूं, तो वो कहेगा जाके किसी इंस्टीट्यूट को ज्वाइन करो या फिर मेरा कोर्स करो। तो इस चीज को आप समझ लो, किसी भी फोटोग्राफर के पास काम सीखने जाने से पहले आपको बेसिक्स आना चाहिए और बेसिक आपको सही तरीके से सीखना चाहिए। अगर आप किसी इंस्टीट्यूट नहीं जाना चाहते तो मेरा एक ऑनलाइन कोर्स है, आप उसको ज्वाइन कर सकते हो, बहुत एक्सपेंसिव नहीं है। उसका लिंक भी मैं नीचे डाल रहा हूं और बहुत ही सिस्टमेटिक तरीके से मैंने उसको डिजाइन किया हुआ है। इस कोर्स के अंदर जहां एक तरफ आपको रिकॉर्डेड वीडियोस मिलेंगे, आपको पीडीएफ्स मिलेंगी पढ़ने के लिए, वहीं हर महीने आप मेरे साथ बैठोगे लाइव सेशन के अंदर, जिसके अंदर की आप अपने डाउट्स क्लियर कर सकते हो।
आपके जो भी लेसन्स हैं वो है तो रिकॉर्डिंग, पर एक बार भी जब आप उस लेसन में बैठे होते हो ना, आपको लगता नहीं कि वो रिकॉर्डिंग है।
मतलब ये कि आपको मेरी पर्सनल मेंटरशिप वहां पर मिलेगी। तो आप पहले ये कोर्स कर लो। इस कोर्स को करने के बाद में आप किसी भी फोटोग्राफर के पास जा करके उसको असिस्ट कर सकते हो और इस कोर्स में आप इतना सीख जाओगे कि कोई भी फोटोग्राफर आपको लेने से मना नहीं करेगा। तो चलो अब लेते हैं अगला सवाल, और अगला सवाल पूछा है इरफान पठान ने। अरे वाह सर, एक ट्रेडिशनल फोटोग्राफर जो 15 साल से वेडिंग photography कर रहा हो, उसे पहली बार कैंडिड photography करते वक्त किन चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए?
सो, इरफान, अगर आप 15 साल से ट्रेडिशनल फोटोग्राफी कर रहे हो तो मैं एक चीज़ तो यहाँ पे मान सकता हूँ कि टेक्निकली आप काफ़ी कुछ सीख चुके होंगे, क्योंकि ट्रेडिशनल फोटोग्राफी के अंदर आपके शॉट्स बिल्कुल शार्प आने चाहिए, आपके कलर्स बिल्कुल करेक्ट होने चाहिए, आप किसी भी शॉट को मिस नहीं कर सकते। और कैंडिड फोटोग्राफी के लिए आपको सिर्फ ये सीखना है कि आपको कैमरे का बटन कब दबाना है। ये बहुत टाइम लगता है इस चीज़ को सीखने में। कैमरे का बटन आपको तब दबाना है जबकि आपको वहाँ कोई मूड मिले, क्योंकि कैंडिड फोटोग्राफी का मतलब है मूड कैप्चर्स करना, मोमेंट्स को कैप्चर करना। और कैंडिड फोटोग्राफी के लिए आपके पास में एक जूम लेंस होगा तो ज़्यादा बेटर है, ताकि आपको जहाँ पर भी मोमेंट दिखाई दे आप उसको कैप्चर कर सकते हो। अब एक गलतफहमी जो मुझे लगता है ज़्यादातर लोगों में होती है कि जो मूड शॉट्स होते हैं, जो कैंडिड शॉट्स होते हैं, वो कैंडिड शॉट्स प्लान नहीं किए जा सकते। मेरे हिसाब से आप कैंडिड शॉट्स को भी प्लान कर सकते हो, क्योंकि एक कमर्शियल फोटोग्राफर, एक एडवर्टाइजिंग फोटोग्राफर क्या करता है, वो आर्टिफिशियली मूड क्रिएट करता है, वो मोमेंट क्रिएट करता है। हम जब कोई भी कैंपेन शूट कर रहे होते हैं तो वहां पर हम वो मोमेंट क्रिएट करते हैं, वो मूड क्रिएट करते हैं, तब आपको वो कैंडिड लुक नजर आती है, जिसको आप कैंडिड लुक कहते हो, हम उसको लाइफस्टाइल शॉट बोलते हैं।
एंड गो लाइक दिस, आगे मत आ, ऐसे जा।
सो कैंडिड फोटोग्राफी अगर आप करना चाहते हो तो सबसे पहली चीज तो आपको ये समझना पड़ेगा कि आप सिर्फ 24-70 के लेंस को यूज करके जिस तरीके से आप ट्रेडिशनल फोटोग्राफी करते हो आपको वो नहीं करनी है। आपके पास में जूम लेंस होना चाहिए, आपके पास टेली लेंस होना चाहिए, या 85 mm से ऊपर का लेंस आपके पास होना चाहिए। आपके पास वाइडेस्ट अपर्चर होना चाहिए, आपके पास 1.8 का लेंस होना चाहिए, 2.8 का लेंस होना चाहिए। और कैंडिड के अंदर आपको सिर्फ हेड शॉट्स नहीं लेना होता, आप फुल लेंथ शॉट भी ले सकते हो। कैंडिड में आपको लाइटिंग की तरफ ध्यान देना चाहिए, आपको कैंडिड शॉट लेते हुए एक स्टोरी वहां पर उस इमेज में निकलनी चाहिए, क्योंकि ट्रेडिशनल फोटोग्राफी के अंदर ये दिखाई देता है कि एक शादी में क्या हुआ। आप शादी को डॉक्यूमेंट कर रहे होते हो कि यहाँ फेरे हुए, जयमाला हुई और ये सारी चीजें हुई, लेकिन जो कैंडिड इमेजेस होती हैं उनको देखने में लोगों को ज्यादा मजा आता है, क्योंकि उसके अंदर एक कहानी होती है। तो एक कैंडिड फोटोग्राफर को, जो कि एक अच्छा कैंडिड अगर फोटोग्राफर है, तो वो एक इमेज के अंदर हर फ्रेम के अंदर वो कहानी कहेगा। और अगर वो इमेज देखने लायक है, मतलब ये कि मैं हमेशा ये बात बोलता हूं कि अगर आप मेरे को किसी वेडिंग की इमेजेस दिखा रहे हो या उसका वीडियो दिखा रहे हो तो मैं उसको क्यों देखूं, क्योंकि मेरा उसमें कोई इंटरेस्ट नहीं है। जिसकी शादी हुई उसने एंजॉय किया, आपने शादी शूट करी, आपके पास एक कहानी है, पर मेरे लिए उस वेडिंग एल्बम के अंदर उस वीडियो में कुछ नहीं है। मेरे को मजा आएगा जब मैं ऐसी इमेजेस देखूं जिन इमेजेस को देखकर या तो मुझे हंसी आए या मेरे कोई इमोशंस इवोक हों। सो, अगर आप एक ऐसी इमेज खींचते हैं जिसके अंदर कि इस बात का कंसर्न नहीं है कि किसी की शादी थी या क्या फंक्शन था, बल्कि वो जो इमेज है वो अपने आप में कहानी कह सकती है, वो अपने आप में एक मूड क्रिएट कर सकती है। सो ये कुछ चीज़ें हैं जो कि आपको ध्यान रखनी चाहिए। और मेरी टिप आपको ये है कि जब आप ट्रेडिशनल से कैंडिड की तरफ मूव करें तो इक्विपमेंट तो आपको चेंज करना ही पड़ेगा, साथ साथ आपको अपने ब्रेन को ट्रेंड करना पड़ेगा, क्योंकि अभी आपका ब्रेन ट्रेंड है एक सर्टेन तरीके की फोटोग्राफी करने के लिए। सो, आपको इमेजेस देखनी चाहिए, बार बार देखनी चाहिए। बार बार आप जब इमेजेस को देखोगे आपका दिमाग ट्रेंड होना शुरू होगा, तब आपको वहां पे मोमेंट्स नजर आएंगे, तब आप अपने तरीके से इमेजेस को कैप्चर कर पाएंगे। सो, मैंने कोशिश तो करी है, ये काफ़ी डिटेल में जवाब देना चाहिए था, पर मैंने कोशिश करी है जितना बेटर तरीके से आपको समझा सकूं, मैंने इस फॉर्मेट में आपको समझाया है। अब लेते हैं हम अगला सवाल, और अगला सवाल हमारे से पूछा है संजीव ने। तो ये कह रहे हैं कि मैं शेफ हूं और फूड फोटोग्राफी में मेरा इंटरेस्ट है। इनके पास में M fifty camera है मार्क टू और ये फिफ्टी एम एम का लेंस यूज करते हैं अडॉप्टर के साथ में। तो संजीव, मेरे हिसाब से आपको लेंस तब तक बदलने की ज़रूरत नहीं है, और सिर्फ लेंस ही नहीं, आपको कैमरा भी तब तक बदलने की ज़रूरत नहीं है जब तक कि आपको आपके कैमरा और लेंस में कोई लिमिटेशन नज़र ना आ जाए। मैं हमेशा ये बात बोलता हूं कि जब आपका कैमरा या आपका लेंस एक लिमिट पे पहुंच जाए कि अब आप इससे बेटर इसके थ्रू नहीं कर सकते, तभी आपको आपका कैमरा या लेंस बदलना चाहिए। फॉर एन एग्जाम्पल, अगर आप 50 एम एम यूज कर रहे हैं लेकिन आप अपने फूड की क्लोजअप शॉट्स लेना चाहते हैं और क्लोज ज्यादा नहीं जा पा रहे हैं, तब आपको एक मैक्रो लेंस की जरूरत है। तो ऐसे में आपको मैक्रो लेंस की तरफ जाना चाहिए। मेरा एक वीडियो है जो मैंने पहले किया था और उसमें मैंने कहा था कि photographers don't waste your money, cameras और लेंसेज के ऊपर पैसे वेस्ट नहीं करना चाहिए। उसके ऊपर इतने अजीब अजीब उसके ऊपर कमेंट्स आए हैं, उसके ऊपर कुछ लोगों को तो वो अच्छा लगा वीडियो, उनको समझ में आया, पर कुछ लोगों का अभी भी मानना यह है कि नहीं, इक्विपमेंट से ही बेटर पिक्चर्स आते हैं। उनको लगा कि मैंने स्टूडियो में पिक्चर्स खींची हैं इसलिए मेरी पिक्चर्स जो है बेटर आ रही हैं, अगर मैं outdoor में जाऊंगा तो मेरे को बेटर इक्विपमेंट चाहिए। सो मैं उन लोगों को सिर्फ एक ही बात बोलूंगा, यार इक्विपमेंट के ऊपर सिर्फ वो इंसान डिपेंड करता है जिसको फोटोग्राफी सही तरीके से ना आती हो। अगर आपको फोटोग्राफी सही तरीके से आती है ना, आपके हाथ में कोई भी कैमरा दे दिया जाए, आपके हाथ में कोई भी लेंस दे दिया जाए, आप एक अच्छी पिक्चर खींच लोगे। आप चाहे लो लाइट कंडीशन में काम कर रहे हो, आप या ब्राइट लाइट के अंदर काम कर रहे हो, आप आर्टिफिशियल लाइट्स के साथ काम कर रहे हो, या आप नेचुरल लाइट के साथ काम कर रहे हो, अगर फोटोग्राफी आती है तो आप फोटोग्राफी किसी भी कैमरा और किसी भी लेंस के साथ कर सकते हो। तो संजीव, मेरा जवाब आपको यह है, जब तक कि आपको कोई लिमिटेशन यहाँ पे फेस करने के लिए नहीं मिल रही, तब तक आपको इसी लेंस को यूज करना चाहिए, इसी कैमरा को यूज करना चाहिए। जब आपको लगे कि अब मेरे को अपग्रेड करना है, तब आप अपग्रेड कर लीजिए और किसी से पूछने की आपको जरूरत नहीं पड़नी चाहिए, आपको अपने आप समझ में आ जाएगा। पर फिर भी अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहोगे तो नीचे कमेंट बॉक्स में एज यूजुअल लिख देना, मैं उसका जवाब दे दूंगा आपको। तो अब लेते हैं अगला सवाल। सो, अगला सवाल पूछा है अभिजीत ने और ये कलकत्ता से हैं, ये यूज करते हैं निकॉन का Z5। इनका सवाल ये है कि जब ये 160 या 200 से ऊपर जाते हैं शटर स्पीड को लेकर के, सो इनकी इमेज के अंदर ब्लैकिश हो जाता है एक तरफ से, जो ब्लैकिश है उसको बेंडिंग बोलते हैं। तो आपके कैमरा की स्ट्रोब लाइट्स के साथ कनेक्ट करने की एक स्पीड होती है कि एक सर्टेन स्पीड के बाद में आपका कैमरा उस स्ट्रोब लाइट के साथ कनेक्ट नहीं कर सकता, सिंक नहीं कर सकता।
और ये जो सिंक स्पीड होती है इसको हम बोलते हैं एक्स सिंक स्पीड। तो कोई भी आप लाइट यूज कर रहे हैं वो आपकी वन बाय टू हंड्रेड तक ही सिंक हो सकती है। कुछ कैमराज में ये वन बाय टू फिफ्टी तक भी सिंक होती है। तो अगर आप वन बाय वन सिक्सटी के ऊपर अपने कैमरा की शटर स्पीड को रखते हैं तो आपकी स्ट्रोब लाइट उसके साथ सिंक होगी और साइड में आपको बेंडिंग नहीं देखने के लिए मिलेगी। लेकिन अगर आपको वन बाय टू हंड्रेड के ऊपर या वन बाय टू फिफ्टी के ऊपर या वन बाय फोर हंड्रेड के ऊपर शूट करना है, ऐसे में आपको एच एस एस की जरूरत पड़ेगी, जिसको हम बोलते हैं हाई स्पीड सिंक। मतलब ये कि आपका कैमरा आपकी लाइट के साथ, स्ट्रोब लाइट के साथ में हायर शटर रेट के ऊपर भी कनेक्ट कर सकता है, उसको सिंक कर सकता है। ऐसा करने के लिए आपको H S S enable trigger चाहिए होता है और साथ में H S S enable light चाहिए होती है। पर मुझे नहीं लगता कि प्रोडक्ट शूट करने के लिए आपको वन बाय वन सिक्सटी से ऊपर जाने की जरूरत है। वन बाय वन सिक्सटी के ऊपर आप आराम से पिक्चर्स खींच सकते हैं। अगर पावर आपको ज़्यादा लग रही है तो पावर को घटाइए, अगर आपको फिर भी ज़्यादा लग रही है तो आपको अपर्चर को बढ़ाना चाहिए, अगर आपको फिर भी एक्सपोजर ज़्यादा मिल रहा है तो आपको photography सीखनी चाहिए, क्योंकि अगर आपको photography नहीं आती तभी आप इस तरीके के सवाल पूछते हैं या इस तरीके की प्रॉब्लम के अंदर फंस जाते हैं। सो आप सवाल पूछो, मैं उसके लिए मना नहीं कर रहा, क्योंकि आप सवाल नहीं पूछोगे तो आपको पता नहीं चलेगा, राइट। तो आज के लिए बस इतने से ही सवाल थे। काफ़ी सारे सवालों को मैंने कवर करने की कोशिश करी है। अगले प्रोग्राम के अंदर फिर से और लेंगे सवाल और देंगे जवाब। और आपको अगर ये प्रोग्राम पसंद आया तो इसको लाइक करो यार, इसको लोगों के साथ शेयर करो, और मेरा चैनल अभी तक आपने अगर सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लो यार। कट।